Hello friends, my name is advocate Rajesh Mishra और आप सबका स्वागत है Atulyam Group में। जैसा कि आपको पता है, हम दिल्ली एनसीआर के प्रोजेक्ट्स के बारे में आपको रेगुलरली अपडेट करते रहते हैं और आपको इन्फॉर्म करते रहते हैं कि आपके एरिया में कौन सा नया प्रोजेक्ट आया है जिसमें आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और कितना किफ़ायती वो इन्वेस्टमेंट आपके लिए रहेगा। सो, बहरहाल आज जिस प्रोजेक्ट के बारे में हम डिस्कशन करेंगे ये एक अफोर्डेबल हाउसिंग है और ये gurgaon में आया है। जो डेवलपर है उनका नाम है वॉल, ये लेके आए हैं प्रोजेक्ट सेक्टर 92 में। सो, इसकी जितनी भी आपको जानकारी चाहिए सारी जानकारी स्क्रीन पे हमारे वेबसाइट फ्लैश कर रहा है T C P Haryana dot G O V dot in. So बाकी भी कोई भी अफोर्डेबल हाउसिंग अगर आपको चाहिए होगा तो आप इस वेबसाइट पे चले जाएंगे। ये टाउन एंड कंट्री प्लानिंग का है, T C P Haryana dot G O V dot in, जहां पे आपको सारी इंफॉर्मेशन दी जाती है कि आपके इलाके में कौन सा प्रोजेक्ट लॉन्च होने वाला है और कैसे उसकी एप्लीकेशन फॉर्म की प्रक्रिया होती है। अमूमन जितने भी अफोर्डेबल हाउसिंग होते हैं सबकी प्रक्रिया सेम होती है कि आपको उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए 5% का आपको अमाउंट मार्जिन मनी जिसको हम कहते हैं देना होता है और बाकी आप चाहो बैलेंस तो आप लोन लेके उसको पे कर सकते हो या जो कंस्ट्रक्शन लिंक पेमेंट प्लान होता है उसके अंतर्गत आप कर सकते हो। ये जो प्रोजेक्ट आया है ये सेक्टर 92 में ये प्रोजेक्ट आया है। इसकी लोकेशन जो है गार्डन सिटी के साथ में ही है, जहां से डीएलएफ टाउन, डीएलएफ के बड़े सारे प्रोजेक्ट्स हैं, वहीं पे ये प्रोजेक्ट आपका आया है। सिक्सटी मीटर के वाइड रोड पे ये प्रोजेक्ट है। बहुत दिनों से लोगों को इंतज़ार था कि gurgaon में कोई अफोर्डेबल हाउसिंग यहाँ पे आए और वो वहाँ पे जाके इन्वेस्टमेंट करें। सो, जहाँ पे ये प्रोजेक्ट आया है इसकी जो कनेक्टिविटी है बहुत ज़बरदस्त है। Dwarka Expressway से ये मात्र 7 से 8 मिनट की दूरी पे है और आपको पता होगा जैसे कि एम्बिशियस जो Dwarka Expressway है पीएम नरेंद्र मोदी जी ने उसका इनॉग्रेशन अभी हाल के समय में ही किया था। सो उसकी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। नेशनल हाईवे 8 जो जयपुर को जाता है उससे भी ये एरिया है वेल कनेक्टेड है और ऑलरेडी बहुत सारे डेवलपर्स हैं जिनका कि प्रोजेक्ट यहाँ पे इस सेक्टर में है 92 में, लाइक डीएलएफ का है, इसके अलावा सिग्नेचर ग्लोबल का है। सो बहुत सारे प्रोजेक्ट ऑलरेडी इस एरिया में है, लेकिन वो जो प्रोजेक्ट्स हैं वो बेसिकली जो प्रोजेक्ट्स हैं वो लग्जरी सेगमेंट के आते हैं। ये जो प्रोजेक्ट है ये अफोर्डेबल सेगमेंट का है और अगर आप इन्वेस्टर हैं तो आपको हमेशा एक अफोर्डेबल सेगमेंट में जाना चाहिए जहां पे कि आपके पैसे में आपको अप्रिशिएशन मिले।
सो, ये जो प्रोजेक्ट है टोटल इसका साइज जो है वो साढ़े चार एकड़ का प्रोजेक्ट है। साढ़े चार एकड़ में हम छः टावर बना रहे हैं और 700 टोटल यूनिट्स आएंगे। सो 700 यूनिट्स के लिए लगभग 7000 एप्लीकेशन फॉर्म आने की उम्मीद है और टीसीपी द्वारा इसका ड्रॉ ऑफ लॉट निकाला जाएगा। जो टा, चार टावर हैं वो 14 फ्लोर के होंगे, बाकी जो दो टावर हैं वो 19 फ्लोर के होंगे। 2BHK का जो इसका कॉन्फ़िगरेशन है इसका साइज है 540 स्क्वायर फीट का और जो 3BHK का है उसका 645 स्क्वायर फीट का है। एंड इसमें जो बालकनी है वो एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस स्क्वायर फीट से लेके 190 स्क्वायर फीट तक की इसकी बालकनी है। जो मैनेजमेंट कोटा का फ्लैट है वो सिर्फ और सिर्फ आपको फर्स्ट फ्लोर पे मिलेगा, 3BHK के अंतर्गत मिलेगा। जो ये फ्लैट है जो टीसीपी के थ्रू ड्रॉ फ्लॉट्स में आएंगे उनके जो प्राइजेस हैं वो 2BHK के अप्रॉक्सीमेटली 30 लाख रुपीस के आसपास का है और 3BHK का अप्रॉक्सीमेटली 34 लाख रुपीस के आसपास का है। जो मैनेजमेंट कोटा का फ्लैट्स हैं वो लिमिटेड फ्लैट्स हैं और वो जो हैं आपको सिर्फ फर्स्ट फ्लोर पे मिलेंगे। इसका जो साइज है 645 स्क्वायर फीट का साइज है और 700 स्क्वायर फीट की आपकी बालकनी होने वाली है। आप अज्यूम कीजिए कि 645 आपका साइज है, हम कारपेट की बात कर रहे हैं। हमें यहाँ ये भी समझना होगा कि कारपेट कवर्ड और सुपर में क्या अंतर होता है। लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो बनाया था और उस पर बहुत सारे लोगों को आपत्ति हुई थी जब मैंने सुपर पे बताया था, तो मैं आज आपको कैलकुलेशन भी बताऊंगा कि ये क्या होता है। 645 स्क्वायर फीट का जो आपका एरिया है ये आपका कारपेट एरिया होता है। Carpet area, let us suppose कि मैं इस रूम में हूं, सो इस रूम के अंदर जब हम कारपेट को एनरोल करेंगे, जिस तरह एरिया पे मैं कारपेट को एनरोल कर सकता हूं उसी को हम कारपेट एरिया बोलते हैं। तो कवर्ड एरिया आपका होता है, उसमें आपकी वॉल्स इंक्लूडेड होती है और बालकनी इंक्लूडेड होती है। इसके बाद आपका होता है सुपर एरिया, जिसमें कि पहले डेवलपर्स सुपर एरिया के हिसाब से रेट बोलते थे और सुपर एरिया के हिसाब से ही चीजें बेचते थे। तो सुपर एरिया में जो है वो आपका इंक्लूड होगा आ, अंदर की कारपेट, उसके अलावा जो कवर्ड का वॉल है वो सारी चीजें, बालकनी, इसके अलावा आपका lift, lobby, corridor, staircases. So अमूमन ये देखा गया है कि कारपेट टू कवर्ड का जो रेशियो होता है वो 26.8% का होता है, रेरा में परमिसेबल है। लेकिन सुपर टू कारपेट का अगर आप देखोगे तो लगभग 40% के आसपास का गैप होता है। ये किसी भी फ्लैट का आप कैलकुलेशन करके देख लीजिएगा। 645 का अगर आपका कारपेट एरिया है प्लस बालकनी के साथ अगर ये 700 है और इसको हम अगर सिक्स फोर से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये लगभग सत्रह सौ बासठ स्क्वायर फीट का ये फ्लैट बनता है। सत्रह सौ बासठ स्क्वायर फीट में आप 40% माइनस कर लीजिएगा तो आपका एग्जैक्टली 645 प्लस 700, सो लगभग 1300 के आसपास का आपका ये एरिया आएगा। सो सत्रह सौ बासठ स्क्वायर फीट का आपका फ्लैट मात्र 34 लाख रुपए में gurgaon में आपका ये डेवलपर लेके आए हैं, जो कि अफोर्डेबल के अंतर्गत ये है। और इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए आपको टीसीपी हरियाणा के वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, एक मार्जिन मनी देनी पड़ेगी, ड्रॉ ऑफ लॉट के द्वारा निकलेगा। और अगर आप मैनेजमेंट कोटा के थ्रू यहाँ पे लेना चाहते हैं, जो कि हर बिल्डर को टीसीपी ने अलाउ किया होता है कि लगभग 10% यूनिट वो मैनेजमेंट कोटा के थ्रू बेच सकता है, तो उसका सारा का सारा प्रोसेस आप हमें फ़ोन करेंगे, हम फ़ोन के माध्यम से आपको एक्सप्लेन करेंगे कि कैसे ये आप इसको, अ, अप्लाई कर सकते हो और कैसे आप ले सकते हो, क्या इसमें पेमेंट प्लान होगा। तो अधिक जानकारी के लिए आप हमें नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हो। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।